नमस्कार दोस्तों, मैं यानी Deepika एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके लिए अपने बचपन की यादों से कुछ किस्से लेकर, कुछ गुदगुदाते से हिस्से लेकर। आज की जो यादें हैं ना, ये पोस्ट ऑफिस से जुड़ी हैं। मोबाइल और इंटरनेट के इस दौर में चिट्ठियाँ तो जैसे बीते ज़मानों की बात हो चुकी हैं, लेकिन हमारा जो बचपन था ना, वो चिट्ठियों के बीच ही बीता है। जो पोस्टमैन होते थे उनकी एक अलग ही इज़्ज़त होती थी गाँव में, उनका सबसे ज़्यादा इंतज़ार हुआ करता था, क्योंकि ये तो सभी जानते हैं कि जो पहाड़ों की जो अर्थव्यवस्था है, पहाड़ों की जो इकोनॉमी है, उसे मनी ऑर्डर इकोनॉमी कहा जाता है, क्योंकि ज़्यादातर जो पुरुष होते हैं वो काम धंधे के लिए, अपनी नौकरियों के लिए, रोज़गार के लिए गाँव से बाहर, पहाड़ से बाहर शहरों में बसे होते हैं। उस टाइम पर उनकी चिट्ठियाँ, उनके मनी ऑर्डर एक तरह की लाइफ लाइन हुआ करती थी गाँव की महिलाओं के लिए। तो चिट्ठियों का एक बहुत ही खूबसूरत सा संसार हुआ करता था। हम लोग चिट्ठियाँ लिखते हुए, चिट्ठियाँ पढ़ते हुए बड़े हुए हैं, पोस्ट मास्टर, पोस्टमैन को देखते हुए बड़े हुए हैं। और पोस्ट ऑफिस ना हमारे लिए एक एक अजूबा था, मतलब हमें बड़ी दिलचस्पी रहती थी। तो हम क्या करते थे कि जो हमारा स्कूल जाने का रास्ता था वो उसमें हम एक लॉन्ग कट ले करके और फिर पोस्ट ऑफिस के रास्ते जाते थे और देखते थे कि कैसे चिट्ठियों पर खटाखट खटाखट स्टैंप लग रही है, कैसे पोस्टमैन देख रहे हैं कि किसकी चिट्ठी है, क्या है, उनको छांटा जा रहा है। इस तरह की चीज़ें हमने बचपन में खूब देखी हैं। और मुझे यकीन है कि हमारी जो पीढ़ी थी, खासकर दो, सन 2000 से पहले वाले जो भी पीढ़ियाँ हैं, उन्होंने चिट्ठियों और पोस्ट ऑफिस को खूब देखा है, खूब जाना है। तो आइए फिर आज याद करते हैं मेरे गांव के पोस्ट ऑफिस को, है ना। वक्त के साथ सब कुछ बदल जाता है, वो भी जिसे आप कभी बदलते हुए नहीं देखना चाहते, और वो भी जिसके लिए आप सोचते हैं कि काश आपके हाथ में कोई जादुई छड़ी होती और आप उस परिस्थिति को चुटकी में बदल देते। पिछली बार जब मैं घर गई थी तो ऐसा ही कुछ देखने को मिला था। लगभग सब कुछ बदल गया था, वो भी जिस पर अगर मेरा बस चलता तो कभी ना बदलने देती, और वो भी जिसके बदलने में ही भलाई थी। बहुत बुरा लगा था ये देखकर कि कभी लोगों से गुलजार रहने वाला पोस्ट ऑफिस अब सूना पड़ा था। उससे भी बुरा इस बात का कि अब चिट्ठियाँ बहुत कम आती हैं, कई बार तो महीने में सिर्फ एक चिट्ठी। चिट्ठियों की जगह मोबाइल फ़ोन ने ले ली है। जाहिर है सुस्त रफ्तार चिट्ठी और पल भर में जोड़ देने वाले मोबाइल के आगे चिट्ठी कहाँ ठहरती। आज से पंद्रह सोलह साल पहले जब गांव में मोबाइल का नामो निशान भी नहीं था, तब चिट्ठी ही इकलौता पुल हुआ करती थी गांव और गांव से बाहर के रिश्ते नातों के बीच। सुबह ठीक आठ बजे लगभग पचास पचपन साल के हरकारे ताऊजी हमारे गांव से गुजरते थे।
अब ये जो हरकारे ताऊ जी हैं ना जो हरकारा शब्द है, इसे गढ़वाली में हलकारा कहते थे तो ये क्या था कि जहाँ तक मुझे लगता था कि ये कोई परमानेंट जॉब या परमानेंट पोस्ट नहीं हुआ करती थी और क्योंकि उस टाइम पे गाँव में सड़कों का ऐसा जाल नहीं था जैसा अब है तो एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस की दूरी बहुत ज़्यादा हुआ करती थी कई कई किलोमीटर। रास्ते में जंगल, नदी, उतार चढ़ाव ये सब पार करके एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस जाना होता था। तो उस टाइम पे एक अस्थाई जो कोई एक इस तरह से कोई <clears throat> हायरिंग हो जाती थी कि वो पर्सन क्या करते थे कि इस पोस्ट ऑफिस की चिट्ठियों को दूसरे बड़े पोस्ट ऑफिस तक जहाँ से सड़क नज़दीक थी वहाँ तक पहुँचाते थे। तो उन्हें कहते थे हरकारे ताऊ जी। और ये जो हरकारे ताऊ जी थे ना, इनका नाम हमें आज तक नहीं पता। ये हमारे गाँव के दूसरी तरफ जो पहाड़ है नज़र पड़ती है, लेकिन डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है और रास्ता भी बहुत ख़तरनाक हुआ करता था। जंगल था, बहुत ख़तरनाक चढ़ाई थी, नदी बहती थी बीच में। और चाहे कोई भी मौसम हो, सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, कुछ भी हो, सोमवार से लेकर शुक्र शनिवार तक हफ्ते के छः दिन ये हरकारे ताऊ जी ठीक आठ बजे हमारे गांव में पहुंचते थे और फिर गांव से हमारे जो बाज़ार है किलबोखाल वहाँ तक का आगे का रास्ता तय करते थे। तो इतने पंक्चुअल थे कि हम लोग उन्हें देखकर हम घड़ी नहीं देखते थे। अगर हरकारे ताऊ जी गांव में दिख गए मतलब आठ बज गए, है ना, ये था। और नौ बजे क्या होता था कि पोस्टमैन चाचा आते थे। आठ दस परिवारों के गांव में रोज़ चिट्ठी नहीं आती थी, पर पोस्टमैन चाचा ज़रूर आते थे चाय पीने। एक चिट्ठी का इंतज़ार पूरे गांव को रहता था, सीआरपीएफ वाले सतीश चाचा जी की। वैसे तो पहाड़ों में ज़्यादातर जो जो युवा हैं वो फ़ौज की नौकरी करना प्रेफर करते हैं, क्योंकि यही एक सिक्योर जॉब उनके लिए होती थी। और लेकिन हमारे गांव में सिर्फ सतीश चाचा जी ही थे जो कि फ़ौज में थे, फोर्स में, सीआरपीएफ में। तो उनके सकुशल होने की खबर जो है, जब उनकी चिट्ठी आती थी तो पूरे गांव को खुशी से भर देती थी। उन दिनों अच्छी चिट्ठी लिखने वालों का अलग ही रुतबा हुआ करता था। बुज़ुर्ग दादियाँ उनको सर आंखों पर बिठा के रखती थीं। बेटे बहू की चिट्ठी तो खुलेआम लिखवाती थी और बेटी को लिखे जाने वाली चिट्ठी अपने घर में बुलाकर दबे स्वर में बेटी को दी जाने वाली तमाम हिदायतों के साथ लिखवाई जाती थी। चिट्ठी लिखने से ज़्यादा चिट्ठी पढ़ने वाले का होशियार होना होना ज़रूरी था। कई बार वो सब भी पढ़ना पड़ता था जो चिट्ठी में होता ही नहीं था, क्योंकि दूर बैठे किसी अपने से ज़्यादा चिट्ठी पढ़ने वाले को पढ़वाने वाले की मनोस्थिति का पता होता था।
मतलब अगर गाँव में किसी दादी की चिट्ठी आई, उनके बेटे ने, उनकी बहू ने, उनके भाई ने, किसी ने भी भेजी है तो मुझे पता है कि दादी की मनोस्थिति इस, इस अभी कैसी है। वो उदास हैं आजकल, वो खुश हैं, उनकी तबीयत ख़राब है, ठीक हैं। तो इस तरह से ना उनके हिसाब से उनके मन को राहत देने के लिए, उनको खुश करने के लिए चिट्ठी में अपनी तरफ से कई चीज़ें हम लोग जोड़ दिया करते थे, है ना। चिट्ठियाँ लिखने वाले भी अक्सर अपनी तरफ से बहुत कुछ जोड़ दिया करते थे। कई बार मैंने भी बहुत शरारती की इस तरह, तो कभी एक माँ का वो दर्द बेटे तक पहुँचा दिया जिसे वो कहना ही नहीं चाहती थी। ग्रीटिंग कार्ड्स हमारे स्कूल के दिनों में बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। नए साल पर जिसका आ जाए दोस्तों में उसकी इज्जत बढ़ जाती थी। ये अलग बात है कि बहुत कम ग्रीटिंग्स अपने पते तक पहुँच पाते थे। ज़्यादातर पोस्टमैन चाचा के कमरे की दीवारों की शोभा बढ़ा रहे होते थे। पते अक्सर हिंदी में होते थे, अंग्रेज़ी में पता होता तो चिट्ठी सीधे रामबांस की झाड़ी में मिलती थी, क्योंकि पोस्टमैन चाचा को अंग्रेज़ी आती नहीं थी। फिर भी पोस्टमैन चाचा सबको प्यारे थे, उनका इंतज़ार सबको रहता था। मुझे उनका काम सबसे मुश्किल लगता था, क्योंकि जब किसी आस में डूबी आवाज़ को मना करना कि आज तुम्हारे नाम पे कुछ नहीं, बच्चों की फ़ीस देने के लिए मनी ऑर्डर का इंतज़ार कर रही होती माँ को निराश करना कितना मुश्किल रहा होगा। अब कम से कम इस सबसे बच जाएँगे। अब ना चिट्ठियाँ हैं और ना वो इंतज़ार जो दो लोगों और परिवारों को जोड़े रखता था। मेरी यादों में चिट्ठियों की बहुत खास जगह है। मैंने अब तक की ज़िंदगी में बहुत चिट्ठियाँ लिखी हैं, अपनी भी पराई भी। अक्सर सोचती हूँ कि हम अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए क्या छोड़ कर जाएँगे। कुछ खत तो हम सबको लिखने चाहिए उनके लिए, क्योंकि मेरी नज़र में इससे बेहतर कोई तरीका नहीं है खुद को दूसरों तक पहुँचाने का। तो ये थी आज की याद, और ऐसी ही यादों के लिए आप बने रहिए इस चैनल पर। सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए। Thank you.